हेलो फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हम लोगों ने जर्नल प्रॉपर कैसा होता है, कौन कौन सी एंट्रीज की जाती हैं उसको हम लोगों ने देखा था। बहुत सारी एंट्रीज थी, opening entry, closing entry, rectification errors जो होती हैं ट्रांसफर करने की, और कुछ रेयर एंट्रीज होती हैं, तो वो सारी मिलाकर के हम लोग जर्नल प्रॉपर में क्या करते थे। अब उसी में एक और नई चीज नहीं है, उसी से जुड़ी हुई है, हम लोग पहले भी इसको एक तरह से देख चुके हैं, बैलेंस करना। किसको बैलेंस करना, कोई भी अकाउंट है उसको बैलेंस करना, या आ, खाते का कैसे हम संतुलित करते हैं, इसकी बात करेंगे। और खाते होते हैं लेजर्स में हमारे पास, जब हम लोग कैश बुक बनाते हैं और उसमें डबल कॉलम होती है, डुअल कॉलम कैश बुक, तो उसमें हम लोग कैश अकाउंट और बैंक अकाउंट ये बनाते भी नहीं है। क्यों? क्योंकि जो हमारा जर्नल है वही हमारा लेजर का काम भी करता है। पूरे लेजर का नहीं, लेजर में हमें कैश अकाउंट और बैंक अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है। ऐसी स्थिति में बैलेंसिंग क्या होती है उसको एक बार देख लेते हैं, फिर हम उदाहरण देखेंगे, क्योंकि उदाहरण जब तक नहीं देखेंगे ठीक से तब तक हमें जर्नल प्रॉपर में कैसे एंट्रीज होती हैं या फिर एक होलिस्टिक पिक्चर, होलिस्टिक समझते हैं, सब कुछ समझ में आ जाए तो सब कुछ समझने में क्या होगा, हमें कैश बुक भी देखनी होगी, हमें सेल्स बुक भी देखनी होगी, हमें सेल्स रिटर्न भी देखनी होगी, हमें परचेजेस भी देखना होगा, हमें परचेजेस रिटर्न बुक भी देखनी होगी। ये सब जर्नल थे, पार्ट थे, सब बुक्स थे, और साथ में पेटी कैश बुक भी अलग से देख सकते हैं <laughs> क्योंकि वो भी एक पार्ट बन जाएगा, वो कैश बुक का पार्ट बनेगा, मैंने बताया था आपको। और साथ में बैलेंस करने के टाइम पर ही हम लोग जर्नल प्रॉपर भी देख लेंगे, और फिर हम लोग इन सब में जब हम लोगों ने एंट्रीज कर ली, क्यों? क्योंकि ये सारी क्या है, बुक्स ऑफ ओरिजिनल एंट्री है। वैसे तो एक ही बुक है, जर्नल ही है। अब जर्नल की ये सब बुक्स थी, अब इन सब बुक्स में हमने ओरिजिनल एंट्री कर ली, फिर हम पोस्टिंग करेंगे किसमें, लेजर में। तो उसको समझने से पहले बैलेंसिंग को एक बार ठीक से देख लेते हैं। क्या होता है, नॉर्मली पीरियोडिकली किया जाता है। पीरियोडिकली मतलब एक समान डिस्टेंस पर पंद्रह दिन बाद, बीस दिन बाद, एक महीने बाद, तो बीस दिन बाद तो बीस दिन बाद चलता रहे, तो उसको बोलेंगे पीरियोडिक। लेकिन खातों को जब बैलेंस करते हैं तो सामान्यतः कोई एक लेखांकन अवधि होती है उसमें करते हैं। जैसे जो एनलिस्टेड कंपनीज हैं स्टॉक एक्सचेंज में, उसमें हर तिमाही में होती है, हर क्वार्टर में होती है, हर तीन महीने के बाद हो रही होती है। नॉर्मली जो प्राइवेट कंपनीज है वो कब करती है, लेखा वर्ष के अंत में करती है। तो नॉर्मली हम लोग यहाँ पर अभी अपने उदाहरण में और अपने समझ में लेखा वर्ष को ही अकाउंटिंग पीरियड मान लेंगे, और हर एक साल के बाद, हर एक लेखा वर्ष के बाद क्या होता रहेगा, हम बैलेंस करेंगे अकाउंट्स को। बैलेंस करने का मतलब क्या होता है, बैलेंस मतलब क्या होता है, जितना इधर उतना ही इधर, ठीक। बैलेंस, बैलेंस कैसे करेंगे, तो बैलेंस का मतलब क्या होता है, सीधी बात तो है, संतुलन बोलते हैं, डेबिट और क्रेडिट पक्षों के योगों का बराबर होना। लेकिन ऐसा होता तो है नहीं, क्यों नहीं होता है? जैसे मान लो ये हमारा कैश अकाउंट है, ठीक, अब इसमें मैंने डेट कॉलम हटा रखा है, तिथि हटा दिया है सिंप्लिसिटी के लिए, आसानी के लिए। अब राजेश जी ने कुछ सात हजार रुपए का मैं दिया होगा तभी हमने डेबिट किया है, कैश अकाउंट बढ़ेगा तभी तो डेबिट करते हैं, तो सात हजार रुपए हमको दिए होंगे किसने, ये रुपए में ये मान लीजिए भाई, ठीक है, रुपए में है, नहीं तो आप डॉलर में सोच के खुश हो जाओगे ज्यादा। अभी ये रुपए में सात हजार हमको मिल गए, ठीक। ऐसे ही दूसरा क्या हुआ, सेल्स हुई, विक्रय हुआ, जिसमें हमें चार हजार रुपए मिल गए। तो कुल हमारा डेबिट साइड कितना है, देखो सात हजार और चार हजार कितना हो जाएगा, ग्यारह हजार। और हमारे खर्चे क्या क्या हुए, तो रिपेयर्स में हमने एक हजार रुपए खर्च किया, रेंट में चार हज़ार रुपए खर्च किया, तो कुल मिलाकर के खर्चा कितना हो गया? पाँच हज़ार का। क्रेडिट साइड यहाँ पर कितना है? पाँच हज़ार। तो डेबिट साइड तो ग्यारह हज़ार है और क्रेडिट साइड है पाँच हज़ार, तो बैलेंस कहाँ है? नॉर्मली बैलेंस नहीं होते अकाउंट्स, बैलेंस अकाउंट होंगे तो इसका मतलब जितना क्रेडिट हुआ उतना डेबिट हुआ, एकदम बराबर खत्म हो गया। नॉर्मली नहीं होता ऐसा, ऐसा नहीं होता। तो बैलेंस कैसे करेंगे? तो बैलेंस करेंगे हम लोग बैलेंसिंग एंट्री से। क्या करेंगे? इसी को बोलते हैं हम लोग बैलेंसिंग एंट्री, ठीक, समझ रहे हो? अच्छा, और करते क्यों ये? इसका उद्देश्य होता है कि खाते की जो वास्तविक स्थिति है वो आपको पता चल जाए। क्या होता है उद्देश्य? हर खाते की वास्तविक स्थिति। मतलब क्या हुआ, कैश में आपको सात हज़ार दिया किसी ने, किसी ने चार हज़ार दिया, तो आप इंडिविजुअल, अभी तो दो ही एंट्रीज कर रखी है, ऐसे मान लीजिए पचास एंट्रीज लिखी हो, किसने कितना कितना दिया, फिर आपने यहाँ पर पचास एंट्रीज लिखी हो, कितना कितना खर्च हुआ, पर जरूरी नहीं पचासी हो, यहाँ पे चालीस भी हो सकती है। तो इतनी सारी एंट्रीज के बाद से आपको ये समझ में आना चाहिए कि अल्टीमेटली कैश अकाउंट की हालत क्या है, उसमें डेबिट है या क्रेडिट है, वो पता करना ही हमारा क्या होता है, उद्देश्य होता है। अच्छा, अब देखो इसमें आराम से देखना, कुछ भी नहीं है, ये लिखा हुआ है, इधर हमें ग्यारह हज़ार टोटल मिल रहा है, कितना टोटल मिला? ठीक है, ऐसे लाइन खींच करके मैंने लिख दिया ग्यारह हज़ार। अच्छा, यहाँ पर मैं अगर टोटल लिखूँगा तो यहाँ पर आ जाएगा पाँच हज़ार, ये हम नहीं लिखेंगे, जिधर ज्यादा होता है हमने उस साइड का लिख लिया। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको आराम से बिगाड़ देंगे, आप पेंसिल लिखोगे तो बिगाड़ नहीं पाओगे, इसलिए लिखना नहीं, समझ लो। अभी करना क्या है, ये पाँच हज़ार है तो पाँच हज़ार में हम कितना ऐड कर दें कि टोटल ग्यारह हज़ार हो जाए। सिंपल है, छह हज़ार। ये जो छह हज़ार लिखकर क्या है ना, इसी को हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं क्या, balance C slash D. C slash D का मतलब क्या होता है मालूम है? कैरी डाउन। कैरी करना समझते हैं, ले जाना कहाँ पर, नीचे। नीचे का मतलब क्या हुआ, यही जब अगला अकाउंटिंग पीरियड स्टार्ट होगा तो इसी बैलेंस को, ये जो छह हज़ार है ना, ये आपका देखो यहाँ पर आ जाएगा ग्यारह हज़ार, तो अब आपका बैलेंस हो गया। तो आप भी खुश हो गए कि अच्छा बैलेंस करना था, देखो यहाँ पे भी ग्यारह हज़ार, यहाँ पे भी ग्यारह हज़ार, लेकिन ये ग्यारह हज़ार तुम जबरदस्ती लेकर के आ गए, ये तो पाँच हज़ार ही था। ये जो हम लोगों ने गुणा भाग करके लेकर के आए हैं ना, गुणा भाग नहीं था वैसे, जोड़ घटाना था, तो ये कैसे लेकर के आए हैं, ये हम लोगों ने देखा कि भाई टोटल वहाँ पर ज्यादा था, उसमें कितना जोड़ेंगे कितना हो जाएगा। और ये जो बैलेंस आया है ये किस साइड लिखा, जिस साइड कम था, यहाँ पे पाँच हज़ार था, यहाँ ग्यारह हज़ार था, तो जिस साइड कम है तभी तो उसमें कुछ जोड़ोगे तो कुछ मिलेगा। लेकिन ये करेंगे क्रेडिट साइड पर, क्यों? क्योंकि डेबिट बैलेंस ज्यादा था, तो जब डेबिट बैलेंस ज्यादा है तो हम इसको लिखेंगे क्रेडिट साइड पर। लेकिन ये बैलेंस आया क्यों? क्योंकि डेबिट ज्यादा था, और इसीलिए इसका नाम क्या होगा, इसका नाम क्रेडिट बैलेंस नहीं होगा, इसको हम लोग बोलेंगे क्या, डेबिट बैलेंस। क्यों? क्योंकि डेबिट ज्यादा होने की वजह से ये बैलेंस बना है। और अगला अकाउंटिंग पीरियड जब स्टार्ट हो जाएगा, मान लीजिए, मान लीजिए ये कुछ भी था, इकतीस मार्च किसी साल की खत्म हो गई 2017, तो अब एक अप्रैल से मान लीजिए अगर स्टार्ट होगा, तो वैसे तो नई जगह पर अकाउंट बना देंगे, लेकिन मान लीजिए हमने लिखा तो लिखेंगे क्या, अप्रैल एक दो हज़ार अठारह। और यहाँ पर हम लोग जो पहली एंट्री करेंगे वो लिखेंगे balance B slash D. B slash D का मतलब क्या होता है? ब्रॉट डाउन। कहाँ से लेकर क्या है, ठीक, कैरी करना मतलब यहाँ से ले जा रहे हो आप, कैरी कर रहे हो। ब्रॉट मतलब वहाँ से लेकर के आ गए। कहाँ से लेकर के आ गए? पहले, और पहले जो बैलेंस लेकर के आए थे वो कितना हो जाएगा? ये जो 6000 था ना, ये आपका डेबिट साइड से स्टार्ट होगा, क्योंकि आपके पास 6000 रुपए बच गए, 6000 का डेबिट ज्यादा था। तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या क्या सीखा कि जब दोनों पक्ष बराबर नहीं होंगे तो जिस पक्ष में कम है बैलेंस उसमें उतना ही जोड़ देंगे कि दोनों पक्ष बराबर हो जाएँ। तो उसमें जितना ही जोड़ा वो अगर डेबिट साइड ज्यादा था तो उसको डेबिट बैलेंस बोलेंगे, अगर क्रेडिट साइड ज्यादा और हमें यहाँ जोड़ना पड़े तो उसको हम क्या बोलेंगे? क्रेडिट बैलेंस। और साथ में बी सी डी का मतलब क्या होता है? कैरी डाउन, इसलिए हम लोग सीडी लिखते हैं। और इस साइड क्या लिखते हैं? बैलेंस के बाद बीडी लिख देंगे और इसका मतलब क्या होता है? ब्रॉट डाउन। तो ये हम लोगों ने छोटे छोटे टर्म से देख लिए। अब उदाहरण करेंगे, बड़ा उदाहरण है, डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन उस उदाहरण से क्या होगा, हमारे सारे कॉन्सेप्ट्स हैं धीरे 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 करके क्लियर हो जाएँगे। एक वीडियो में भी नहीं आएगा, वो दो में आएगा, तो उसको स्प्लिट करके देखेंगे। लेकिन वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, किस लिए? आपका पूरा चैप्टर भी रिवाइज हो जाएगा और पर्टिकुलरली जो जर्नल प्रॉपर था और बैलेंसिंग थी, ये सारी चीजें आपको ठीक से समझ में आ जाएँगी। तो मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए, और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल, बाकी लोगों के साथ शेयर करिए, लाइक करिए। आप ही लोगों के लिए हम लोग मेहनत करें, हमें आपके सपोर्ट की बहुत जरूरत है। मिलते हैं।
इस वीडियो के प्रायोजक हैं आप, और अगर आप ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करना चाहते हैं तो पैट्रियन पर जाकर या फिर स्क्रीन पर दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन कर अपना योगदान जरूर दें। ApniClass का उद्देश्य आप सभी के लिए आप ही की भाषा में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराना है। कक्षा 12 तक के सभी प्रमुख विषयों पर हम वीडियोस बना रहे हैं और कुछ विषयों पर वीडियोस आपके अपने चैनल ApniClass की ही अन्य प्लेलिस्ट पर अपलोड भी हो चुके हैं। ज्ञान के प्रकाश से देश को सशक्त बनाने के हमारे इस प्रयास में इस चैनल को सब्सक्राइब करके और लोगों के साथ शेयर करके अपना बहुमूल्य योगदान जरूर दें। पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया।